तारक महता शो के एक्टर है शैलेश लोडा ने अपने परम्मित्र जेठालाल को लेकर बड़ी बात बोल दी है अब जब शैलेश ने ये शो छोड़ दिया है तो दिलीब जोशी उनके साथ कैसा बेवहार कर रहे हैं शैद इसे सुनकर इने पसंद करने वाले लोगों को बहुत बुरा लगेगा लेकिन इस कड़वे सस से शैलेश ने परदा उठा दिया है तारक महता शो में महता साहब और जेठालाल की दोस्ती ऐसी थी कि असल जिंदगी में इनकी दोस्ती की मिसाले दी जाने लगी इस दोस्ती को लोगों ने खूब पसंद किया लेकिन अब शैलेश लोडा जब इस शो से अलग हो गए हैं तो उनके दिलीब जोशी से कैसे रिष्टे हैं इस पर खुला सा खुद शैलेश ने दी लेलन टॉप के एक इंटरव्यू में किया है शैलेश से पूछा गया कि क्या प्रोडूसर असित मोदी से उनका जगडा हुआ तो दिलीब जोशी ने उनका साथ दिया क्या शो छोड़ने के बाद भी उनकी दोस्ती दिलीब जोशी के साथ बरकरार है इसके जबाब में शैलेश ने कहा कि हर कोई अपने काम में बहुत व्यस्त है उसके पास समय नहीं है वो इतना मश्रूफ है कि इस तरह की बाते करने के मौके नहीं आते लेकिन अगर कभी दिलीब जोशी से मुलाकात होगी तो वो दोनों ऐसे ही मिलेंगे जैसे पहले मिला करते थे जब शैलेश से आगे पूछा गया कि क्या ये सच है कि जब तक शूटिंग चलती है तब तक दोस्ती रहती है शूटिंग खत्म तो दोस्ती खत्म इस पर शैलेश ने कहा कि दुनिया का भी यही हाल है जब तक काम चलता है तब तक सब सही काम नहीं तो मिले तो मिले वरना नहीं मिले शैलेश की बातों से ये साफ हो गया कि दिलीब जोशी के साथ उनकी दोस्ती तभी खत्म हो गई थी जब उन्होंने तारक महता शो छोड़ा आगे जब सैलेश से पूछा गया कि असित मोधी के साथ लड़ाई में दिलीब जोशी ने उनका साथ दिया जिसका जबाब में शैलेश ने कहा कि वो सिर्फ उनकी लडाई थी कोई इस लडाई में क्यूं बोलेगा शैलेश की बाते सुनकर ये क्लियर हो गया कि परदे पर दिखने वाली महता साब और जेठालाल की दोस्ती अब वैसी नहीं रही मिलना तो दूर एक दूसरे से कोई संपर्ग भी नहीं होता फिलाल शैलेश की ये बाते सुनकर उन्हें और जेठालाल को साथ में पसंद करने वाले लोगों का दिल तोट गया है वैल आप क्या कहिंगे इस पर अब निराय हमें कमेंट में दीजे और जादा ऐसी अपडेट्स के लिए बॉली बुट पे चरचा को सब्सक्राइब कीजे